किसानों को प्रमित कर रहेंगी बड़ी साजित चल रहें राहुल गांधी जी किसानों को लेकर ध्रम फैलाने के लिए बाड़ी ट्विट कर रहें हैं कई दिनों से देश में किसान सडकों पर बैठे है अबी तक सरकार और किसानों के बीच कोई सहमती नहीं बनी जब से किसानों ने अंदोलन शुरू किया है तब से कोई ना हुई सरकार का नेता और मीडिया रस्ते डून रहे हैं इससे बदनाम करने के पर किसान शांती पूर्व के बैठे हैं उन पर इन बातों का असर कम ही हो रहा है खेर पियम मोदी कहते हैं किसी ने किसानों को बढ़काने की कोशिश किये किसानों को प्रमित करने की बड़ी साजित चल रहा है कि नए कुषिश उधारों के बाद खेर उनकी पार्टी के नेता ही इस अंदोलन के बारे में क्या कुछ कह रहे हैं एक एक कर यह सुनिए केंद्रिय मंत्री राओ साब दानवे ने इस अंदोलन को पाकिस्तान और चाहिना के साथ चोड़ दिया बारत के किसान हैं तो पाकिस्तान और चाहिना का हाथ कैसे हुआ यह तो वह ही जानते होंगे इसके इलावा बिजे पी नेता कृष्णा कुमार का बियान सुनिये वैं कह रहे हैं कि यह किसान नहीं दलाल है जो अंदोलन कर रहे हैं लेकिन मैं डावे के साथ करक्ता हूँ 200% किया बील किसान के हीत में है बीजेपी नेता संबित पात्रा किसानों के अंदोलन के पीछे विपक्ष की शाजिश पता रहे हैं और भी काफी कुछ कहते दिखाई दे रहे हैं खरीप का क्रॉप हो गया है रभी आने वाला है तो जानते हैं वो क्या समझते हैं वो रभी और खरीप को भारती जन्ता पार्टी का कारेकरता समझते हैं उन्हें तो ये पता भी ने कि ये फसलों का नाम है रभी और खरीप फसलों का नाम है ये राहुल गांदी नहीं जानते इसके लावा रवी शंकर परशाद किसानों के अंदोलन में टुकड़े टुकड़े गैंग की एंट्री की बात कर रहे हैं तो आज नरेंद मोदीजी ने कहा कि जब हम बात्षित करने को तयार हैं हम कहने को तयार हैं कि MSP नहीं हटेगी तो कौन लुग है कह रहे हैं जब तक ये कानून हटेगा नहीं हम पीछे हटेगे नहीं तो हम भी कहना चाहें कि बड़े आदर के साथ भारत सरकार किसानों का बहुत सम्मान करते हैं नरेंद मोदीजी किसानों का बहुत सम्मान करते हैं और देश के इकसान भी मोदी जी का बहुत सम्मान करते हैं, हर जगा हम जीत रहे हैं। लेकिन अगर किसानों के आंदोलन के आर में भारत को तोड़ने वाले लोग टुकड़े टुकड़े लोग पीछे होकर आंदोलन के कंदे से गोली चलाएंगे तो उनके खिलाब बहुत सक्त करवाई भी की जाएगी। आखिरे ये टुकड़े टुकड़े गैंड क्या है। जब सरकार को ही नहीं पता तो ऐसे शब्दों को किस के लिए इस्तमाल कर रहे हैं क्या किसानों के लिए एराहूल गांदी ने सरकार पर निशाना साथे ट्वीट किया लिखा तो किसानों को बढ़का आकॉंड रहा है ये तो पियम मोदी ही बता सकते हैं पर बदनाम कौन कर रहा है ये तो हमने कुछ वीडियो तो दिखा ही दिये आगे देखते हैं सरकार की मनशा क्या होने वाली है इन अंदोलन और कृशी बिलों को लेकर पंजाब टोडे टीवी खायो शुटिए थाँ पंदोलन को लाँ पर नगवी झाँ अंदोलन को लेकर रहा है झाँ जड़के वीडि़ों की बिलोंक अंदोलन को पिया ये ये पर रहा है पोगलों की बिल्बदि़ग्ळद बीवीडिव moral